जय हिंद दोस्तों तो कैसे आप लोग उम्मीद करते हैं आप लोग एकदम अच्छे होंगे अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे कि आप सभी पता हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा दसवीं की गणित विषय, उसमें क्या डिस्कस करें, उसमें डिस्कस करें हम लोग प्रश्न वाली पाँच दशमलव तीन, जिसका नाम है समांतर श्रेणी। अब हम लोग वो ऐसे क्वेश्चन को डिस्कस करें जो बड़ा बड़ा सा मतलब कथन के रूप में लिखा हुआ, स्टेटमेंट के रूप में लिखा हुआ, और उसको पढ़ के हमें समांतर श्रेणी ज्ञात करना है और समांतर श्रेणी के जरिए, समांतर श्रेणी के सहायता से ऐसे क्वेश्चन को हल करना है। जैसे देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि केंद्र ए, यहाँ पे देखो केंद्र ए है, से प्रारंभ करते हुए बारी बारी से केंद्रों ए बी, मतलब यहाँ से बी फिर इधर आके फिर आगे यहाँ पे सी फिर इधर आके, मतलब जाते रहेंगे, A B A B A B ऐसे करते है ना, लेते हुए त्रिज्याओं जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, एक centimetre, one point five centimetre, two centimetre, इसे मतलब आगे बढ़ते जा रहा है, जीरो पॉइंट फाइव का डिफरेंस है ना। आगे के अर्धवृत्तों को खींचकर एक स्पाइरल मतलब बनाया गया है, जैसा कि आप आकृति, इस आकृति में आप देख सकते हो, आकृति पाँच दशमलव चार में तेरह क्रमागत अर्धवृत्तों से बने इस स्पाइरल की कुल लंबाई क्या होगी। लंबाई समझते मतलब यहाँ से ऐसे ऐसे जो हमने बनाया हुआ है इसकी लंबाई क्या होगी, कितने अर्धवृत्त के, तो तेरह अर्धवृत्त के, है ना। यानी सबसे पहला, जैसे मान लेते हैं इसमें पहला जो अर्धवृत्त बना यहाँ से, मतलब जो ये हमारा पहला अर्धवृत्त बना यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसकी लंबाई मान लो एल वन है। उसी तरह जो दूसरा हमारा अर्धवृत्त बना हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसकी लंबाई मान लो एल टू है। इसी तरह जो हमारा तीसरा अर्धवृत्त बना होगा, जो हमारा तीसरा अर्धवृत्त बना होगा, ये देखो ये हो गया एल थ्री, है ना। यानी कुल मिला के आपको निकालना क्या, आपको निकालना है एल वन जोड़ एल टू जोड़ एल थ्री, ऐसे करते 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 क्या एल तेरह, मतलब तेरह अर्धवृत्तों का यह। यानी आपको सबसे पहला दिख गया एन का मान कितना, तेरह। यानी आपको कुल मिला क्या निकालना, आपको निकालना एस तेरह का मान। अब एस तेरह के मान के लिए हमें पहला चाहिए और हमें सर्वांतर चाहिए, तो पहला मतलब एल वन मिल जाए, एल टू मिल जाए, दोनों घटा के सर्वांतर भी मिल जाएगा, है ना। चलो देखते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है कि पहले बताइए वृत्त की परिमाप क्या होती है। वृत्त की परिमाप तो बोलेंगे वो होता है टू पाई आर. तो ये देखो ये आधा है तो अर्ध परिमाप देखेंगे, ये आधा है क्या करेंगे, अर्ध वृत्त का, अर्ध वृत्त के परिमाप देख लेते हैं। और अर्धवृत्त की परिमाप क्यों देख रहे हैं, क्योंकि सर आधा ही देखना हमें, तो क्या हो जाएगा सर, वो हो जाएगा टू पाई आर बट्टा टू, यानी टू से टू कट के कितना आ गया हमारे पास, पाई आर. क्लियर है? यानी अर्धवृत्त की परिमाप कितनी हो गई, पाई आर. परिमाप क्यों देख रहे हैं, क्योंकि सर ये देखना हमें, ये लेंथ देखना है ना आधा। क्लियर है? यानी कितनी गई, पाई आर. अब आते हैं बात कि इस पाई आर में देखो आर की लंबाई हमें दी गई, पहला जो रेडियस दिया गया, पहला त्रिज्या दिया गया कितना, जीरो दशमलव पाँच, यानी हम पहले एल वन निकाल लेते हैं। एल वन, एल वन क्या होगा sir, pi into R one, यानी pi into R one, R one का मान कितना है सर, देखो जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर कर दिए।
कोई डाउट नहीं। चलो इसको पहला मान लो। एल टू देख लेते हैं। एल टू से again pi into R two, ये हो जाएगा pi into R two. R two कितना है सर? वन दशमलव जीरो, यानी एक सेंटीमीटर। इसी तरह एल थ्री कितना हो जाएगा? एल थ्री हो जाएगा हमारे पास पाई इंटू आर थ्री, जो कि हो गया pi into one point five, है ना। यानी सर हमें लेंथ भी मिल गया, यानी हमें देखो इसका लेंथ भी मिल गया। तो हम क्या करते हैं अब एस तेरह का मान निकालते हैं, है ना। तो देखो एस तेरह क्या होगा, एन बाई टू, है ना, एन बाई टू यानी तेरह बट्टा टू इंटू टू ए, या एल तेरह का भी मान लिख देंगे, डायरेक्ट एल तेरह का भी मान लिख देंगे। ये चलो इसी तरह करते हैं ना, two A plus two into A, पहला क्या है पाई इंटू जीरो दशमलव पाँच प्लस एन माइनस वन यानी तेरह माइनस वन बारह इंटू डी। अब आता है सर सबसे पहला प्रश्न कि डी निकाल, तो चलो डी यही निकाल लेते हैं। डी क्या होगा सर, दूसरा में से पहला घटा देंगे, L two minus L one, क्या जाएगा सर पाई इंटू वन दशमलव जीरो माइनस पाई इंटू जीरो दशमलव पाँच, पाई कॉमन आ गया, एक में से जीरो दशमलव पाँच घटा दो तो कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा पाई इंटू जीरो दशमलव पाँच, यानी हमारे पास सारों अंतर भी यही आया, कितना है पाई इंटू जीरो दशमलव पाँच। कोई डाउट यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। सॉल्व किया जाए यहाँ तक। आगे देखो तो ये आगे देखो हमारे पास एस तेरह यानी तेरह तक निकालना है ना, तेरह बटा दो इंटू ये हो जाएगा पाँच मतलब एक आगे देखो ये सिंपली पाई बच गया है ना, जोड़ यहाँ के देखो बारह इंटू पाई इंटू ये देखो जीरो दशमलव पाँच यानी बारह पच्चीस साठ है ना, यानी ये देखो सिक्स पाई। कैसे तो कैसे आ रहा है समझो, बारह गुने जीरो दशमलव पाँच कितने के बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा सर छः के बराबर, कितने बराबर, छः के बराबर, तो ये हो गया six into pi six pi. अब देखो ये आ जाएगा सर हमारे पास तेरह बट्टा दो इंटू सर ये हो गया सेवन पाई, और पाई के मान कितना होता है, पाई के मान होता है बाईस बट्टा सात, ले लेते हैं। तो सेवन से सेवन कट गया, देखो सेवन से सेवन कट गया, दो से ग्यारह बार में कट गया, यानी कुल मिला के आ गया तेरह गुने ग्यारह, यानी ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ग्यारह तीन तैंतीस, और ग्यारह का में ग्यारह और तीन चौदह, यानी क्या आ गया सर, ये आ गया हमारे पास वन फोर्टी थ्री, क्या आ गया ये हमारे पास आ गया वन फोर्टी थ्री, है ना। यानी यानी क्या आप यहाँ समझे, आप यहाँ से ये समझे कि तेरह अर्धवृत्तों की लंबाई जोड़ने पे कितना आ रहा है? One forty three centimetre, one forty three centimetre, यानी एल वन जोड़ एल टू जोड़ एल थ्री जोड़ एल थर्टीन कितना गया? वन फोर्टी थ्री सेंटीमीटर। उम्मीद करते हैं आपको एकदम अच्छे से क्वेश्चन समझ में आया। देखो मैंने एक एक करके आराम आराम से सारी चीजें क्यों बताया ताकि आपको समझ में आए। देखो अगर मैं इसको नहीं बताता कि क्या बोल रहा है, यहाँ एल वन कहाँ से कहाँ तक आया, तो आप फिर इसमें कंफ्यूज रहते हैं, क्योंकि अधिकतर बच्चे क्या करते हैं कि सर अर्ध परिमाप का फॉर्मूला डायरेक्ट लगाता है फंस जाता है, क्योंकि अर्ध परिमाप में आपको ये भी लेना पड़ता है ना, लेकिन यहाँ पे ये लेने के लिए नहीं बोला गया है, हमें बोला है कि सिर्फ हमें बीस लेकर यहाँ तक आना है, है ना। तो इसलिए जल्दीबाजी में आप जो फॉर्मूला रटे उस फॉर्मूला पर ध्यान नहीं देना, नहीं तो आप फंस जाओगे, आप इस क्वेश्चन को गलत कर दोगे, क्योंकि अधिकतर बच्चे अर्ध परिमाप में जो इसमें अलग से यहाँ पे पाई आर भी ऐड करना पड़ता है, मतलब आर भी यहाँ पे ऐड करना पड़ता है अर्ध परिमाप में, लेकिन यहाँ पे नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे हमें अलग से ये त्रिज्या ऐड करने के लिए नहीं बोला है, सिर्फ हमें इसका लेंथ पूछा है, है ना। चलो उम्मीद कर रहे हैं क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना। सेम इसमें वही काम, पढ़ना है बनाना है ना। देखो 200 लट्ठों को ढेरी के रूप में इस प्रकार रखा गया, इस प्रकार रखा गया है ना, कि सबसे नीचे वाली पंक्ति में 20 लट है। ये जो नीचे वाला पंक्ति दिख रहा है ना, इस नीचे वाला पंक्ति में कितने लट हैं, इस नीचे वाला पंक्ति में हमारे पास हो गए 20 लट है। कितने लट्ठे हो गए, 20। ठीक है, अगला देखा जाएगा, उससे अगली पंक्ति, मतलब जस्ट उसके अगली पंक्ति में कितने हो गए, 19। कितने दिया है, इसमें हो गए 19। ठीक है, चलो अब आगे क्या है, उससे अगली पंक्ति में अठारह, मतलब इसमें इसके आगे वाला में क्या हो जाएगा, इसमें, चलो इसको मैं भी मार्क आउट कर देता हूँ। इसके आगे वाला में हो गया हमारे पास अठारह, फिर उसके आगे वाला में कितने होंगे, सत्रह। ठीक है, फिर देखो, देखिए जो आकृति में दिखा रहे हैं, ये 200 लट्ठे कितनी पंक्तियों में रखे गए होंगे तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे होंगे। यानी पहले में बीस रखा, फिर उन्नीस रखा, फिर अठारह रखा, फिर सत्रह रखा, इसी तरह करते करते कितने लट्ठे कुल रखे, दो सौ रखे। यानी सबसे पहला तो आपको मिल गया कि एस एन, मतलब एन का मान निकालना यहाँ पे कितने, मतलब एन के मान कितने हमें पंक्ति में निकालना है, एन के मान निकालना है, यानी एस एन के मान हमें दे दिया दो सौ लट्ठे, है ना। अब पहला में कितना था सर, पहला में बीस था, फिर उसके आगे वाला में उन्नीस है, फिर उसके आगे वाला अठारह है। ऐसे करते करते हमें बताना है कि कौन कित एन का मान कितना रखेंगे कि हमारे बस दो सौ आ जाए। आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया होगा, आपको समझ में भी आ गया होगा कि सर हमारे पास पहला पद हो गया बीस, सर ये हो गया दूसरा पद, यानी अगर हमें सार्वंतर चाहिए तो क्या बोलेंगे, A two minus A one, यानी उन्नीस माइनस बीस, यानी कितना हो गया माइनस का वन, है ना। चलो अब निकालते हैं सर एस एन बराबर, है ना, N by two into two A plus N minus one into D, है ना। चलो एस एन का मान हमें दिया गया है, एस एन मान कितना है दो सौ बराबर N by two into two into A, A का मान देखो two twenty plus N minus one into D, D का मान क्या है माइनस का वन। सॉल्व किया जाए इसको, चलो इसको इधर सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा सर हमारे पास 200, अब देखो ये एन बाई टू है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इधर आके देखो टू, यहाँ बचिए एन इंटू ये बीस दो दुनी बीस दुनी चालीस, ठीक है। इसको करो अंदर मल्टीप्लाई, इसको करो अंदर मल्टीप्लाई तो माइनस का एन हो गया और माइनस माइनस प्लस का वन हो गया, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पे हमारे पास 400 बराबर, ये देखो चालीस एन और ये चालीस मतलब इकतालीस, एन इंटू ये हो गया देखो हमारे पास इकतालीस माइनस का एन, है ना, माइनस का एन। आगे बढ़ते हैं, अभी देखो ये हो गया चार सौ इकतालीस एन माइनस एन स्क्वायर, मतलब क्वाड्रेटिक सॉल्व करना है। चलो इधर ले जाओ, एन स्क्वायर माइनस का फोर्टी वन एन और प्लस का चार सौ बराबर ज़ीरो, मतलब कुल मिला के हमें क्वाड्रेटिक मतलब द्विघात समीकरण हल करना। चलो हल करते हैं। देखो 400 करना है, इस प्रकार करना कि हमें माइनस का फोर्टी वन चाहिए। कहाँ निकल, चलो यहाँ निकालते हैं चार सौ गुणनखंड, दो से दो सौ, फिर दो से सौ, फिर दो से पचास, फिर दो से पच्चीस, फिर पचास पच्चीस। अब इसको इस प्रकार से अरेंज करो कि माइनस का फोर्टी वन आ जाए। तो ये पचास पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पचास में से कितना घटा दे, आठ हो गया, आठ घटना लेकिन बयालीस आएगा, हमें क्या चाहिए, इकतालीस चाहिए। दूसरा दिखाते हैं, ये हो जाएगा आपके पास, चलो दो दूनी चार, हाँ रुक जाओ एक मिनट, कितना था हमारे पास, चार सौ था ना, चलो दो सौ, फिर सौ, फिर पचास, फिर पच्चीस, फिर पाँच पाँच, है ना। चलो देखो करते हैं, देखो पचास पच्चीस, ये देखो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, और देखो दो दूनी चार, चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह पच्चीस कितना हो जाएगा, ये हो गया देखो छः पाँच ग्यारह, तीन चार, हाँ ये हो जाएगा देखो सोलह पच्चीस एन ले लेंगे, है ना, सोलह पच्चीस ले लेंगे। चलो ये आ गया देखो मध्य पद विभाजन विधि से कर रहे हैं, मध्य पद विभाजन विधि से हम लोग इसको हल कर रहे हैं, ठीक है। चलो तो ये आ गया हमारे पास कुल मिला के, ये आ गया हमारे पास माइनस का सिक्सटी एन माइनस का ट्वेंटी फाइव एन। अब क्या करते हैं, कॉमन ले लो, चलो एन कॉमन ले लो, यहाँ एन माइनस सोलह और यहाँ पे माइनस का पच्चीस कॉमन ले लो, एन माइनस सोलह बराबर का क्या हो गया, जीरो, बराबर क्या हो गया, जीरो। आगे देखा जाए, चलो यहाँ से आगे देखो एन माइनस पच्चीस और यहाँ से आगे हमारे पास एन माइनस, हाँ एन माइनस सोलह बराबर क्या गया, जीरो। तो दो आगे देखो हमारे पास एन माइनस पच्चीस बराबर जीरो और एन माइनस सोलह बराबर जीरो, एन माइनस सोलह बराबर जीरो, यानी एक आ गया एन का मान पच्चीस और दूसरा आ गया एन का मान सोलह, दूसरा आ गया आपके पास एन का मान कितना गया, सोलह। यहाँ तक कोई डाउट, उम्मीद करते हैं यहाँ तक कोई डाउट आपको नहीं होगा। यानी यहाँ पे n का मान आ गया दो, एक आ गया पच्चीस और एक आ गया सोलह। लेकिन अब हमें चेक करना है कि सोलहवां पंक्ति में होगा या पच्चीसवां पंक्ति में, है ना। चलिए तो क्या करते हैं, हमने यहाँ पे दो n का मान निकाला, तो हम क्या करते हैं दोनों पंक्ति में, सोलहवां पंक्ति में भी और पच्चीसवां पंक्ति, दोनों पंक्ति में देख लेते हैं कितने कितने लट्ठे हैं, है ना। चलिए तो पहले हम यहाँ ऊपर चेक कर लेते हैं, ऊपर चेक करते हैं सोलहवां पंक्ति मतलब ये सोलह क्या होगा सर, ए प्लस सोलह माइनस वन इंटू डी, है ना, ये होगा ए प्लस सोलह माइनस वन इंटू डी। तो ए का मान क्या है, पहला वाला क्या है, पहला है सर देखो ट्वेंटी, फिर सोलह में से पंद्रह इंटू डी, डी कितना हो गया सर, माइनस का एक, कितना है माइनस का एक। तो ये देखो बीस माइनस पंद्रह कितना गया पाँच, यानी सोलहवां जो पंक्ति होगी उसमें कितने लट्ठे हैं, पाँच लट्ठे हैं, ठीक है। चलो अब एक बार मैं मतलब इससे तो हमें मिल रहा है कि सोलहवां पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, पाँच। एक बार हम एन का मान पच्चीस रख के देख लेते हैं, है ना, यानी हम निकाल लेते हैं एक बार ए पच्चीस, तो ये हो जाएगा सर हमारे पास ए प्लस चौबीस डी, है ना। चलो तो यानी ए का मान हो गया हमारे पास, ए का मान हो गया कितना, बीस जोड़ चौबीस इंटू माइनस का वन, और ये देखो बीस माइनस का चौबीस जो क्या गया माइनस का चार। तो क्या ये पॉसिबल है, क्या ये पॉसिबल है कि पंक्ति में ऊपर माइनस के चार लट्ठे, क्या माइनस के चार लट्ठे, लट्ठे होंगे तो, तो फिक्स है कि कोई ना कोई एक होगा, दो होगा, तीन, क्या माइनस के चार लट्ठे होंगे? नहीं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका जो है 25 नंबर, ये जो है आपका पंक्ति पॉसिबल नहीं है, है ना। यानी हम क्या बोलेंगे यहाँ पे n बराबर 25 पॉसिबल नहीं है। यानी कुल कितने पंक्ति होंगे, तो कुल पंक्तियों की संख्या होगी 16। यानी यहाँ से स्टार्ट करके कुल कितने पंक्ति होंगे, ये मतलब पहला पंक्ति, दूसरा पंक्ति, तीसरा पंक्ति, चौथा पंक्ति, ऐसे करके कुल कितने पंक्ति होंगे 16। और जो अंतिमवा जो पंक्ति होंगे उसमें कुल कितने लट्ठे होंगे, तो अंतिमवा पंक्ति में लट्ठे की संख्या होगी 5। यानी अंतिमवा पंक्ति में लट्ठे की संख्या कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो देखो कहाँ कहाँ यूज आ रहा है, देखो क्वाड्रेटिक आपने यहाँ देखा, मतलब द्विघात समीकरण यहाँ पे सॉल्व किया, और इसमें आपको ये आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो रहा होगा कि सोलह ले या पच्चीस ले, तो उसका क्या तरीका है, आप दोनों में रख के चेक करो किसमें लट्ठों की संख्या मिल रही है। तो हमें दिख गया कि सोलहवां मिल रही है, पच्चीस में नहीं मिल रहा था, है ना। चलो क्वेश्चन आसान था, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। हाँ ये भी क्वेश्चन देखो बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, बस देखने में इतना बड़ा सा लग रहा है लेकिन आसान सा क्वेश्चन, बस देखते चलो, जो जो दिया गया उससे हिसाब से आगे करते चलो, है ना। चलो पढ़ते हैं। एक आलू दौड़ पोटैटो रेस में प्रारंभिक स्थान से एक बाल्टी रखी गई है, जो प्रत्येक आलू से, मतलब पहला जो है ना, पहला स्थान से जो दूरी है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये है सर पाँच मीटर। कितना मीटर? पाँच मीटर पहला से, मतलब जो पहला ये आलू रखा गया है यहाँ पे, इस आलू से बाल्टी की दूरी कितनी है, पाँच मीटर, है ना। फिर उससे आगे बढ़ते हैं, तथा अन्य आलूओं की एक सीधी रेखा परस्पर तीन मीटर की दूरी, मतलब आगे के जितने भी आलू रखे गए हैं सब तीन मीटर की दूरी पर रखा गया है, है ना। इस रेखा पे दस टोटल आलू रखे गए हैं, है ना, जो आकृति में दिखाया गया, देखा आकृति दिखा दिए। प्रत्येक प्रतिभागी या प्रतियोगी बाल्टी से चलना है, मतलब यहाँ से इसको चलना प्रारंभ करना है, जो ये चल रही है ना, दौड़ रही है, निकटतम आलू को उठाती है और उसे लेकर वापस आकर दौड़कर बाल्टी में डालती है। मतलब यहाँ पे दौड़ना है और यहाँ दौड़ते दौड़ते गए, फिर दौड़ते दौड़ते वापस आए। मतलब पहले बार दौड़ते दौड़ते गए, पाँच मीटर से एक वाला आलू लिए, आके ला वापस डाल दिए। फिर दौड़ते दौड़ते गए पाँच मीटर आए, फिर तीन मीटर आए, फिर आके हम पाँच मीटर तीन मीटर डाल के डाल दिए। समझ में आया ना? इसी तरह मान लो हमको दसवां जाना होगा तो इसी तरह दौड़ते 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 जाएँगे और दसवां जो आलू उठाएँगे, फिर दौड़ते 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 वापस आएँगे, फिर बाल्टी में डालेंगे। अब इसमें क्वेश्चन क्या है कि हम कितना दूरी तय कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक हम कितना दूरी तय किया और वहां से यहाँ तक हमने कितना दूरी तय किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए ध्यान दीजिए। तो क्या बोला है, दूसरा आलू उठाने के लिए वापस दौड़ती है, उसे उठाकर वापस बाल्टी में डालती है और ऐसा तब तक करती रहती है जब तक सभी आलू बाल्टी में ना आ जाए, मतलब दसों आलू हम बाल्टी में ना रख दें, है ना। इसमें प्रत्येक जो भी प्रतियोगी है उसको कुल कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी। बहुत आसान से क्वेश्चन, अब आपको लॉजिक क्लियर हो गया। इसको इसमें अगर आप समांतर श्रेणी नहीं भी लगाओ ना, तब अगर इसको थोड़ा सा हर एक को जोड़ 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 दोगे ना, आप आराम से बना लोगे, ठीक है। लेकिन इसको थोड़ा सा हम लोग समांतर श्रेणी के जरिए करेंगे, है ना। ध्यान दीजिए, एक एक करके करते हैं, है ना। सबसे पहले हमें ये बताइए कि जब उन्होंने पहला जो यहाँ से यहाँ इन्होंने आया होगा तो पाँच मीटर पहले आए होंगे, आलू उठाए होंगे, फिर यहाँ से यहाँ आएंगे, फिर पाँच मीटर इन्होंने चला होगा। यानी पहला आलू उठाने के लिए उन्होंने पाँच गुने दो, यानी हम बोलेंगे कि अगर हमने पहला आलू जो उठाया है ना, उसके लिए हमने कितना दूरी तय किया, पहला आलू के लिए कितना दूरी तय किया, उसके लिए हमने तय किया दो गुने पाँच। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। चलो फिर आते हैं सर नेक्स्ट, फिर आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमने यहाँ पे मेरा आलू था, तो हम यहाँ पे जो मेरा आलू, हम यहाँ से यहाँ तक पहले पाँच चले, फिर तीन चले, आठ चले, फिर हम वापस आठ आए। यानी दूसरा आलू उठाने के लिए, दूसरा आलू उठाने के लिए हमने कितनी दूरी तय की, हमने दूरी तय की दो गुने आठ, सोलह। कोई डाउट नहीं। चलिए अब आते हैं तीसरा के लिए। अब तीसरा देखो, यहां से यहां जाना है तो पांच चल दिए, तीन चल दिए, तीन चल दिए, तो पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह चल दिए, फिर ग्यारह वापस भी आ गए, है ना। यानी तीसरा के लिए देख लेते हैं, तीसरा आलू के लिए हमने कितनी दूरी तय की, तीसरा के लिए हम दूरी तय की तीन गुने ग्यारह, है ना, सॉरी दो गुने ग्यारह, क्योंकि दो ही बार चल रहे हैं, दो गुने ग्यारह कितना हो गया बाईस। इसी तरह आप, आप आपको आइडिया लगे हो, बताइए चौथा आलू के लिए कितना दूरी तय करना पड़ेगा, चौथा आलू के लिए कुल कितना दूरी तय करना पड़ेगा। चलो देख लेते हैं यहाँ से एक बार। हाँ देखो यहाँ से यहाँ तक पाँच गए, यहाँ से तीन गए, यहाँ से तीन गए, फिर यहाँ से तीन जाएंगे, तो कितना होगा तीन तीन छः छः तीन नौ, नौ पाँच, बताइए नौ पाँच चौदह, यहाँ से हो गया दो गुने चौदह, यानी कितना हो गया ये अट्ठाईस। यानी अब कुल मिला के अगर आप ध्यान दोगे, अगर आप कुल मिला के ध्यान दोगे तो आपको यहाँ पे एक एपी नजर आ रहा होगा, ठीक है। पहला जो है दस, फिर है सर सोलह, फिर है सर आपके पास बाईस, फिर आपके पास अट्ठाईस, यानी आपके पास पहला पद जो हो गया वो हो गया दस, दूसरा पद हो गया सर सोलह। तो इसी तरह अगर मैं बोलूँ सर सार्वांतर, तो सर्वांतर क्या होता है सर? दूसरा पद माइनस पहला पद। दूसरा पद क्या है सर हमारे पास? सोलह माइनस दस यानी छः। यानी सभी सभी आलू उठाने के बीच की जो दूरी है छः छः मीटर का अंतर है। पहला उठाएँगे फिर दूसरा उठाएँगे, दोनों में कितना अधिक हमें मतलब ट्रेवल करना पड़ेगा, कितना दूरी अधिक तय करना पड़ेगा, छः मीटर अधिक तय करना पड़ेगा। मतलब पहला आलू उठाए फिर दूसरा आलू उठाए, दूसरा आलू उठाने के लिए कितना दूरी और अधिक तय करना पड़ेगा हमें, छः मीटर। इसी तरह हमें कुल दसों आलू उठाना है, है ना। इसी तरह हमें कुल दसों आलू उठाना है। तो बताना है हमें कुल हमें कितनी दूरी हमें तय करनी है, यानी हमें एन का मान हमें यहाँ मिल गया। इसी तरह करते करते कहाँ तक जाना है, दसवां आलू तक, दसवां आलू तक की दूरी निकालनी है, ठीक है। यानी एस टेन निकालना है, यानी हमें क्या निकालनी है, एस टेन निकालना। चलो एस टेन निकालनी है, यानी एस टेन, चलो यानी फॉर्मूला लिख लो, एस एन बराबर होता है N by two into two A plus N minus one into D. तो ये अगर देखो हमारे पास एस टेन बराबर ten by two into two into A, पहला पद, पहला कितना है सर हमारे पास दस, प्लस एन कितना है सर दस माइनस वन इंटू डी कितना है सर हमारे पास छः। सॉल्व कर लीजिए यहाँ पे, देखो ये हो गया एस टेन बराबर ये हो गया five into twenty plus nine into six, है ना। ये देखो हमारे पास एस टेन बराबर ये हो गया नौ छः चौवन और ये हो गया चौवन और प्लस बीस, ये हो गया चौहत्तर गुने पाँच, है ना। यहाँ से देख लेते हैं, ये पाँच गुने चौहत्तर, पाँच गुने क्या हो गया चौहत्तर, ठीक है। आप जोड़ देते इसको, ठीक है। ये हो गया पाँच चौका बीस, ये हो गया पाँच चौका बीस, आपके पास क्या गया दो, सात बचे पैंतीस और दो सैंतीस मीटर में है ना, हाँ, यानी तीन सौ सैंतीस मीटर, यानी तीन सौ सत्तर मीटर, सॉरी तीन सौ सत्तर मीटर। ये आपको समझ में आना चाहिए। यानी हमें अंतिमवा जो हम आलू उठाकर बाल्टी में डालेंगे तब तक हम कुल कितना मीटर दौड़ गए होंगे, 370 मीटर हम दौड़ चुके होंगे, 370 मीटर हम दौड़ चुके होंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया? तो बताओ इस क्वेश्चन में कोई रॉकेट साइंस थी? कोई रॉकेट साइंस नहीं, एकदम आसान से क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन को पढ़ना एक एक करके। देखो जो भी चीजें था वो मैंने एक एक करके यहाँ लिख दिया। और एक मतलब अल्लाह अंतिम पद दिखाना था कि मतलब कि हमारे पास दसवां आलू को उठाने में हम कितना दूर तय किया, निकाल दिया। अगर हमें ये समानता से यूज नहीं भी करना होता ना, हम सिंपली ऐसे लिखते जाते जोड़ देते, आंसर आ जाता मेरा, उससे भी आंसर आ जाता है, सिंपल है ना। चलिए, तो ये बहुत आसान सा क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन को बच्चे सब देखते हैं छोड़ देते हैं, जबकि यही मार्क्स उठाने वाले क्वेश्चन होते हैं, है ना। तो आपको ऐसे क्वेश्चन से घबराना नहीं है, आराम से जोर जोर ट्राई करना, बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है और अच्छे से बनाना होता है, ठीक है। जो दिखने में बड़ा होता है वो और आसान क्वेश्चन होता है, ये ध्यान रखिएगा हमेशा, है ना। चलिए, तो इसी के साथ हमारा जो है ये जो चैप्टर जो है हमारा पॉइंट थ्री इसका जो है हमने अभी समापन कर दिया है, द एंड कर दिया। क्या किया हमने, इसका अभी द एंड कर दिया है, समापन कर दिया है। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में जो कि त्रिभुज है, उससे भी हम लोग मतलब वो भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो साथ साथ उसका कंसेप्ट भी पढ़ते चलेंगे और उसका क्वेश्चन भी डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, जहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रैक्टिस चलता रहेगा। उसी तरह आपका कमेंट में भी आप पूछते रहिए, पूछते रहिए, पूछते रहिए, ठीक है। जितना ज़्यादा डाउट पूछेंगे उतना आपके लिए भी अच्छा रहेगा।